हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट LawyerNPB। आज मैं आपसे बात करूंगा चार प्रकार के पुरुषार्थ के बारे में। यानी कि जब इंसान जन्म लेता है, इस दुनिया में आता है, तो वो चार पुरुषार्थ को साथ लेके आता है। पुरुषार्थ का यहाँ मतलब है आपके एम्स, आपका गोल, यानी कि पुरुष का मतलब इंसान और अर्थ का मतलब उद्देश्य, आपके गोल, आपके एम। यानी कि आपने इस धरती पर जब जन्म जन्म लिया तो आपके चार गोल्स, एम्स वो ऑलरेडी फिक्स हैं। सबसे पहला जो आपका एम आता है वो आता है धर्म का। अब धर्म का मतलब यहाँ पे कोई मंदिर में पूजा करने से नहीं है, धर्म का मतलब आपकी ड्यूटी से है। यानी कि जब भी इंसान इस दुनिया में आता है तो कुछ ना कुछ अपने उद्देश्य को पूर्ण करने के लिए उसकी कुछ ड्यूटियां निहित की गई हैं। Duty for the self, duty for the family, duty for the nation, duty for the society. हर इंसान को ये ड्यूटियां निभानी पड़ती हैं। तो इसी प्रकार जो चार पुरुषार्थ हैं उनमें सबसे पहला धर्म आता है, दूसरा अर्थ आता है, तीसरा काम आता है, फोर्थ मोक्ष आता है। इसको हम इस तरीके से भी समझ सकते हैं कि जैसे कोई सीढ़ी है, उसका जो फर्स्ट लैडर है वो धर्म का लैडर है, धर्म का मतलब उसका स्टेप है, और दूसरा जो उसका स्टेप है वो अर्थ का स्टेप है, तीसरा जो स्टेप है वो काम का स्टेप है, और सबसे हाईएस्ट एलिवेटेड पोजीशन जो आती है मोक्ष की आती है। यानी कि किसी व्यक्ति ने अपनी ड्यूटी अच्छे से निभा ली इररिस्पेक्टिव ऑफ द सर्कमस्टांसेस, तो उसका धर्म एक्यूरेट और करेक्ट हो गया। सेकंड नंबर पर बात आती है अर्थ की। अर्थ का यहां पे मतलब है मटेरियल से, यानी कि जब आप दुनिया में आएंगे तो शरीर को सुख देने के लिए आप बहुत सारी चीज़ें इकट्ठी करेंगे, जैसे कि आप घर बनाएंगे, आप लग्जरी के आइटम्स परचेज करेंगे, क्योंकि अर्थ मटेरियल है, आप सभी तरह का मटेरियल अपने जीवन में इकट्ठा करेंगे, एक्यूमुलेट करेंगे। अब जब अर्थ को हमें सही करना है तो वो जो एक्यूमुलेशन ऑफ मटेरियल है, एक्यूमुलेशन ऑफ वेल्थ है, वो सही तरीके से होना चाहिए, ऑनेस्टी से होना चाहिए। तो अगर आपके द्वारा कमाया गया पैसा, एक्यूमुलेट की गई वेल्थ, अगर वो सही तरीके से है तो आपने अपने अर्थ को भी सही कर लिया। तीसरे नंबर पर आपका आता है काम। काम का जो संबंध है वो कर्म से है, काम का संबंध जो है वो डिजायर से है। हर व्यक्ति की बहुत सारी डिजायर्स होती हैं, किसी की ज्ञान प्राप्त करने की डिजायर है, किसी की पैसा कमाने की डिजायर है, किसी की सेंशुअल प्लेजर लेने की डिजायर है। अगर आपने अपने काम को भी सही कर लिया और पॉजिटिव डायरेक्शंस में अपने कर्म को रखा, अपनी फुलफिलमेंट ऑफ डिजायर को रखा, तो आपने अपना काम भी सही कर लिया, अपना कर्म भी सही कर लिया। जब आपका धर्म सही हो जाएगा, जब आपका अर्थ सही हो जाएगा, जब आपका काम सही हो जाएगा, तो आपको मोक्ष मिल सकता है।
अब हम बात करते हैं, इस चीज़ को समझते हैं। देखिए, जब शादी होती है तो जो शुरू के चार फेरे होते हैं, अग्नि के चारों तरफ जो हम फेरे लेते हैं, स्पेशली सनातन के अंदर, हिंदू कल्चर के अंदर, और चार सिख धर्म में जब हम चार लावा लेते हैं, शुरू जो चार लावा हैं वो इन चारों पिलर्स को या चारों स्टेप्स को ही डिनोट करते हैं। पहला जो सप्तशती होती है, जो अग्नि के चारों तरफ फेरा होता है, या फर्स्ट जो लावा होता है वो धर्म का होता है, जिसमें पत्नी आगे चलती है और वो ये प्रॉमिस करती है अपने पति को कि आपकी जो ड्यूटीज़ हैं, जो आप इस जन्म में अपनी ड्यूटीज़ निभाओगे for the family, for the self, for the society, for the nation, irrespective of the circumstances आपने वो ड्यूटी निभानी है, मैं उसमें आपका साथ दूंगी। फिर हम सेकंड फेरे की बात करते हैं या सेकंड लावा। जब हम सेकंड फेरे में भी स्त्री आगे रहती है पुरुष से, और वो पुरुष को ये प्रॉमिस करती है कि जो आप जो कम, अर्थ कमाओगे, जो मटेरियल इकट्ठा करोगे, जो पैसा आप जीवन में कमाओगे सही तरीके से, नेक और नियति से, ऑनेस्टी से, उसमें मैं आपका घर चलाऊंगी और आपको गलत तरीके से पैसा कमाने की ज़रूरत नहीं है और मैं आपको हर तरीके से कॉपरेट करूंगी। तीसरे नंबर पर आता है काम। तीसरे फेरे में भी जो वाइफ है, जब सप्तशती के फेरे चारों तरफ, अग्नि के चारों तरफ वो फेरे लिया जाता है, तो पत्नी तीसरे फेरे में भी आगे रहती है और जो हस्बैंड है वो पीछे रहता है। तो पत्नी हस्बैंड से ये प्रॉमिस करती है कि आपकी जो डिजायर्स हैं, इंक्लूडिंग सेंसुअल डिजायर्स, शारीरिक डिजायर्स, वो भी मैं आपको संपूर्ण करूंगी, आपको बाहर जाने की आवश्यकता नहीं है, आपके लिए औलाद भी पैदा करूंगी। तो आप अपने काम को सही डायरेक्शंस में रखना, पॉजिटिव रखना। और जब चौथा फेरा आता है, फोर्थ फेरा, तो पत्नी पीछे हो जाती है और पति को आगे कर दिया जाता है। यहां पर यह इसलिए किया जाता है कि अब पत्नी बोलती है कि आपके धर्म में भी मैंने आपका साथ दे दिया, आपके अर्थ में भी मैंने आपका सा-, साथ दे दिया और आपके काम में भी मैंने आपका कोऑपरेट किया, आपको साथ दिया, आपकी सारी डिजायर्स फुलफिलमेंट की कोशिश मैंने की, तो अब आप मोक्ष प्राप्त कर सकते हो, मोक्ष के लिए जा सकते हो। मोक्ष का मतलब है liberation from birth and death. तो ये दोस्तों जो चार पुरुषार्थ हैं, आप चाहे डॉक्टर हैं, आप चाहे एडवोकेट हैं, चाहे आप इंजीनियर हैं या कोई भी आप काम करते हैं, काम का संबंध वैसे अगर हम एस्ट्रोलॉजी की बात करें तो सैटर्न से रिलेट करता है काम, और सैटर्न आइडेंटिटी की बात करता है। आपकी समाज में आइडेंटिटी एज ए डॉक्टर है, एज ए लॉयर है, एज ए टीचर है, तो कोई ना कोई आइडेंटिटी हर व्यक्ति अपने समाज में रखता है। और आप जब किसी पद पे बैठे हैं, आपको जब कोई भगवान ने काम असाइन कर दिया है, आपकी कोई आइडेंटिटी समाज में बन चुकी है, तो सबसे पहली जो आपकी ड्यूटी है वो अपने धर्म को सही करना है। यानी आपको अपनी duties irrespective of the circumstances honesty से निभानी है।
तो जिस व्यक्ति ने अपनी ड्यूटीज़ को अच्छे से निभा लिया, अपने धर्म को करेक्ट कर लिया, जिसने अपने अर्थ मटेरियल की जो कलेक्शन करनी है उसको पॉजिटिवली अच्छे ढंग से उसने मटेरियल इकट्ठा किया, गलत रास्ते नहीं अपनाए, करप्शन नहीं किया। तीसरा, जिसने अपनी डिजायर्स को, फुलफिलमेंट को, desires of fulfilment of desires को सही तरीके से सही पाथ पे जो लेके गया, तो वो जो आपको, आप मोक्ष के मिलना आपके लिए आसान हो जाएगा। अगर आपका धर्म खराब हो गया, आपने सही ढंग से ड्यूटीज़ नहीं निभाई, आपने अपना अर्थ खराब कर लिया, सही ढंग से पैसा नहीं कमाया, आपने अपना काम खराब कर लिया, अपनी फुलफिलमेंट ऑफ डिजायर सही ढंग से नहीं की या गलत रास्ते पे चल पड़े, तो आपको मोक्ष नहीं मिलेगा। आपको इस दुनिया में इस अर्थ पे दोबारा शरीर धारण करके आना पड़ेगा। भगवान फिर से आपको चांस देगा कि इस बार अपना धर्म सही कर लीजिए, अपना अर्थ सही कर लीजिए, अपना काम कर्म सही कर लीजिए। तो ये जो धरती पे शरीर धारण करके आने का जो ये प्रोसेस है, ये आपका कंटिन्यू रहेगा। हर बार भगवान आपको मौका देगा और आपके जो पास्ट के डीड्स थी उसके अकॉर्डिंग आपको शरीर मिलेगा और शरीर से संबंधित सुख और दुख, यानी कि आपको इस जीवन में भोगना क्या है, वो आपको इन्हीं चीज़ों पे डिसाइड करता है। हर व्यक्ति की जो जर्नी है, या तो वो भोगी होता है या वो योगी होता है। तो सबसे बेस्ट जो सिचुएशन है वो है बैलेंस की सिचुएशन। जीवन को भोगना भी ज़रूरी है, सुख के साधन इकट्ठे करने भी ज़रूरी हैं और जीवन के अंदर योग भी ज़रूरी है, आपको मेडिटेशन भी ज़रूरी है। तो जब हम डिटेल में बात करते हैं तो ये दो जो जर्नी है, डिफरेंट जर्नीज है, मैंने आपको बताई। ये एक वीनस की जर्नी है, एक जुपिटर की जर्नी है। वीनस जो प्लेनेट है एस्ट्रोलॉजी में, वो संसारिक सुखों का कारक है, आपकी लग्जरी का कारक है, आपके रोमांस लव का कारक है। तो वीनस, जब आप दुनिया में पैसा इकट्ठा करते हैं, शरीर को सुख देने के साधन इकट्ठा करते हैं, तो वो जो जर्नी है आपकी वो वीनस की है। संसारिक सुख आप इकट्ठा करते हैं। हर व्यक्ति शरीर को सुख देने के साधन इकट्ठे करता है, वो जरूरी भी है। आपकी जिंदगी चाहे 40 साल की है, चाहे 50 की है, चाहे 60 की, चाहे 70 की या 80 90 जितनी भी है, तो यहाँ पे शुक्र का होना बहुत ज़रूरी है। यानी कि आपकी जर्नी मटेरियल गेन की होनी चाहिए। मटेरियल गेन होगा तभी तो परिवार का पोषण कर पाएंगे, मटेरियल गेन होगा तभी तो दान पुण्य कर पाएंगे। तो शुक्र का होना जीवन में बहुत एसेंशियल है, ये जर्नी भी। हालांकि शुक्र का जो संबंध है वो शुक्राचार्य से है, जो राक्षसों के गुरु थे। अब जितने भी जो राक्षसों को अगर हम देखें, उन्होंने भी शरीर को सुख देने के लिए, भौतिक सुखों के लिए ही संघर्ष किया।
अब सेकंड पार्ट जो लाइफ का है वो जुपिटर की जर्नी है। जब हम जुपिटर की बात करते हैं, जुपिटर का संबंध ज्ञान से है। जुपिटर का संबंध हमारे जितने भी स्क्रिप्चर्स हैं रिलीजियस, किसी भी धर्म के, और किसी भी धर्म के जो इंस्टीट्यूशंस हैं, गुरुद्वारे हैं, मंदिर हैं, चर्च हैं, इन सब जितना भी रिलीजियस नॉलेज है सारा का सारा, उसका संबंध जो है हमारा जुपिटर से है। जब शुक्र लाइफ में आगे जाएगा तो आपके पास वेल्थ बढ़ेगी, पैसा बढ़ेगा। शुक्र से पैसा बढ़ता है और जैसे जैसे पैसा बढ़ेगा आपको स्वार्थी बनाता है, यानी कि शुक्र की जो जर्नी है वो इंसान को स्वार्थी बनाती है, और जुपिटर की जो जर्नी है वो आपको परमार्थ बनाती है, चैरिटी करने वाला बनाती है। तो जुपिटर की जर्नी इसलिए जरूरी है क्योंकि जुपिटर का संबंध आपके एंसेस्टर से, एंसेस्टर से है। जुपिटर का संबंध आपके पूर्वजों से है, पुरखों से है। जुपिटर आपका ज्ञान है। तो एक ज्ञान की जर्नी है जो आत्मा की जर्नी है, एक शारीरिक सुख की जर्नी है जो वीनस की जर्नी है। तो शरीर को सुख देने के लिए साधन जुटाएँ और आत्मा को सुख देने के लिए ज्ञान जुटाएँ। तो ये जो वीनस और जुपिटर की जर्नी मैंने आपको बताई, इसमें बैलेंस होना बहुत जरूरी है। इसमें जब बैलेंस होगा तो आप लाइफ में पॉजिटिविटी महसूस करेंगे। अन्यथा जब आप, आप इस दुनिया को त्यागेंगे, इस दुनिया से छोड़कर जाएँगे, मुक्ति प्राप्त करेंगे किसी भी उम्र में, तो आपको ये रियलाइज होगा कि मैंने इतनी ज़मीन इकट्ठी की, इतना पैसा इकट्ठा किया, मैं पागलों की तरह पैसा इकट्ठा करने में लगा रहा, मैं मूर्ख था। लेकिन साथ में अगर आपकी जर्नी जुपिटर की जर्नी रही, आपने ज्ञान अर्जित किया, आपने मेडिटेशन किया, आपने साधना की और चैरिटी में लगे रहे आप, और आपने पॉजिटिव साइड पे काम किया समाज के हित में, सोशल रिफॉर्म के लिए, तो कहीं ना कहीं आपकी सोल कंसोल होगी इस दुनिया से जाते हुए। और ये जो जुपिटर है, इसका जो सुख है वो परलौकिक सुख है, आपके जन्मों जन्मांतर तक सुख है। लेकिन जो शुक्र का सुख है वो जब तक आप इस जीवन में जिएंगे, जब तक आपके पास शरीर है, वो तभी तक का सुख है। तो जो शुक्र की जर्नी है, जो संसारिक सुख है, वो लिमिटेड है, और जो जुपिटर का सुख है वो एटर्नल है। यानी कि जुपिटर का जो सुख आएगा ना आपको, वो एटर्नल है, जन्मों जन्मांतर तक है। इसीलिए जब आप अपनी होरोस्कोप देखते हैं उसमें ट्वेल्व बॉक्सेस होते हैं, और नाइन्थ हाउस जुपिटर के लिए सबसे बेस्ट पोजीशन मानी जाती है, क्योंकि नाइन्थ हाउस आपका भाग्य का है, आपके पिता का है, गुरुओं का है, जुपिटर का है, धार्मिक यात्राओं का है। तो जुपिटर का संबंध धार्मिक यात्राओं से है, जुपिटर का संबंध गुरुओं से है। तो अगर आप सत्कर्म करेंगे, अगर आप सही मार्ग पे चलेंगे, आप समाज को कुछ देने की इच्छा रखेंगे, तो नाइन्थ हाउस में आपको ऑटोमेटिकली ब्लेसिंग मिल जाती है, आपका भाग्य अच्छा हो जाता है। अब कहने को तो बहुत कुछ है, इस वीडियो में हम सारा चीज़ कंप्लीट नहीं कर सकते। तो मेरा इस वीडियो में आपको बेसिकली समझाने का पर्पस था चार पुरुषार्थ, ताकि आप चार पुरुषार्थ को समझो और अपने जीवन में पॉजिटिव तरीके से आगे बढ़ो।
बाकी बहुत कुछ हम आने वाली वीडियो में डिस्कस करेंगे। आ, आज इस वीडियो को सुनने के लिए आई थिंक आपको इससे बहुत कुछ पॉजिटिव चीज़ें मिली होंगी। Thank you.